हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ मराठा साम्राज्य की एक ऐसी बात जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। क्या आप जानते हैं कि मराठा साम्राज्य के जो महाराज थे शाहू जी भोसले, उन्होंने क्यों mughal साम्राज्य की बेटी के पैर छुए? जी हाँ, क्या आप जानते हैं कि aurangjeb की बेटी जैतुल मिर्जा का मराठा साम्राज्य के शाहू जी महाराज भोसले बहुत ज्यादा सम्मान करते थे? ऐसा क्यों था और किस लिए था, आज हम आपको बताने जा रहे हैं। aurangjeb ने जब संभाजी की मौत के बाद aurangjeb ने उनकी पत्नी शकुबाई और उनके बेटे शाहू जी महाराज को बंदी बना लिया था और अपनी बेटी जेतुबा मिर्जा को ये जिम्मेदारी दी कि वे शाहू जी महाराज को इस्लाम की तामील दें और उनका पालन पोषण करें और उन्हें इस्लाम कबूल करवाएं एक समय आने पर। जेतुबा मिर्जा ने वैसा ही किया और उन्होंने शाहू जी महाराज का पालन पोषण अपने छोटे भाई की तरह किया। साथ ही उन्हें कई तरह की शिक्षाएं भी उपलब्ध कराईं तथा आगरा के किले में वह सारी सुविधाएं शाहू जी महाराज को उपलब्ध कराई जो कि एक कैदी को नहीं उपलब्ध कराई जा सकती थी। साथ ही उन्हें फौजी की शिक्षा भी दी और सभी हथियारों का ज्ञान भी उन्हें दिलवाया गया। जब शाहू जी सत्रह साल के हुए तो aurangjeb ने ये हुक्म दिया कि उन्हें इस्लाम कबूल कराया जाए, पर ज्योतिबा फूले शाहू जी महाराज के मन की बात को अच्छे से जानते थी। उन्होंने aurangjeb से कहा कि शाहू जी महाराज अभी इस्लाम की तामील ले ही रहे हैं, जब तक वो तामील पूरी नहीं हो जाती हम उन्हें इस्लाम कबूल नहीं करवा सकते हैं। तब जाके aurangjeb ने इसमें थोड़ी सी देरी लगा दी। असल बात तो ये रही थी कि ज्योतिबा मिर्जा कुछ समय चाहती थी जिससे कि वे aurangjeb को धर्म परिवर्तन के खिलाफ कर सकें। सत्रह सौ सात में aurangjeb की मौत हो गई। इसके बाद गद्दी में बैठे आजम शाह ने शाहू जी महाराज को मुक्त करने का फैसला किया ताकि वह मराठा राज की कमान संभाल रही tarabai से सामना करके मराठा साम्राज्य का उत्तराधिकारी बन जाएं और उनके उत्तराधिकारी बनने के बाद mughal साम्राज्य को कोई भी खतरा नहीं रहेगा मराठा साम्राज्य से। पर इसी के चलते आजम शाह के भाई बहादुर शाह ने उनके खिलाफ युद्ध छेड़ने की घोषणा कर दी mughal साम्राज्य की गद्दी के लिए, जिसके हित में आजम शाह ने शाहू जी महाराज को लेके आगरे के निकट जजिया में हमला कर दिया। दोनों के बीच लड़ाई में आजम शाह की मौत हो गई। आजम शाह की मौत के बाद शाहू जी महाराज वहां से तुरंत अपने साथियों को लेके निकल गए और बाद में बालाजी नाथ तथा धनाजी घोरपड़े के साथ मिलकर tarabai से मराठा की सत्ता छीन ली और मराठों के राजा बन गए। जैतुला मिर्जा ने शाहू जी को अपने भाई की तरह पाला पोसा था, इसीलिए शाहू जी के दिल में उनके लिए काफी सम्मान था। बाद में उन्होंने जैतुल मिर्जा के साथ कई सारे मराठा सरदारों को mughal की कैदों से आजाद करा लिया था। यहाँ तक कि जब bajirao पेशवा दिल्ली पर आक्रमण करने जा रहे थे तो शाहू जी ने उन्हें स्पष्ट रूप से ये कहा था कि जैतुल मिर्जा को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, साथ ही उन्हें सम्मान सहित ही यहाँ लाना चाहिए।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।